So hello everyone, I welcome you all to U I S. इस सेशन के अंदर हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। uh, जो स्टेटमेंट आपका दिया गया है uh, या फिर एक जो sting operation जी न्यूज़ के द्वारा किया गया, and it is related with कि जो chetan sharma है, chetan sharma uh, जो Chief Selector भी इस सम, इस समय, उन्होंने ये कहा कि जो प्लेयर्स हैं, जो क्रिकेटर्स हैं, वो अपने परफॉर्मेंस को इन्हेंस करने के लिए और अपने fitness को इम्प्रूव करने के लिए INJECTION का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो शब्द है कि वो INJECTION का इस्तेमाल करते हैं, तो इसको हम तुरंत लिंक करना स्टार्ट करेंगे ड्रग्स से और ऐसे। तो ऐसा क्या है, किस प्रकार के जो इंजेक्शन्स जो हैं वो लिए जाते हैं, तो वो थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए कि जो स्पोर्ट्स है, स्पोर्ट्स में मेडिसिन का इस्तेमाल होता है, इंजेक्शन्स का इस्तेमाल होता है, कौन-कौन से इंजेक्शन्स हैं जो लिए जाते हैं, ये थोड़ा सा जानना जरूरी है। एक टर्म होता है जिसे हम कहते हैं स्टिमुलेंट्स, तो वो भी हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। और कई ऐसे केमिकल्स हैं या फिर हम कह सकते हैं दवाएँ हैं, मेडिसिन्स हैं, जो पूरे तरीके से बैंड है। विश्व में एक एजेंसी जिसे वाडा बोलते हैं, वाडा मतलब वर्ल्ड एंटी doping एजेंसी, तो वो उसने लिस्ट जारी कर रखी है कि कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं, उन सब्सटेंस को आप नहीं ले सकते हैं। तो जो भी प्लेयर्स होते हैं, मान लो ओलंपिक या एथलेटिक्स से रिलेटेड प्लेयर्स हैं, या जो भी स्पोर्ट्स की बॉडी अगर वो वाडा का हिस्सा है, तो ऐसी स्थिति में उसे अपने प्लेयर्स की टेस्टिंग करानी पड़ती है। तो BCCI पहले नहीं था, BCCI 2020 में उसने अपने आप को इंक्लूड किया है वाडा के जो नॉर्म्स उसके अंदर। एंड uh, ऐसी स्थिति में प्लेयर्स के सैंपल्स लिए जा सकते हैं, केमिकल या ऐसे बैंड सब्सटेंस अगर प्लेयर के द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं तो फिर उस पर कई प्रकार के एक्शंस भी लिए जा सकते हैं। तो uh, इस वीडियो के अंदर we will try to understand, हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि ऐसे बहुत सारे ऐसे कौन-कौन से केमिकल्स हैं, उन केमिकल्स को किस किस पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और कई बैंड सब्सटेंस और कई सारे जो इशू है उसको डिस्कस करेंगे। तो ये टॉपिक क्यों डिस्कस कर रहे हैं, बिकॉज BCCI के Chief Selector जो chetan sharma हैं, उन्होंने इस बात को हाईलाइट किया है कि प्लेयर्स अपने fitness को इम्प्रूव करने के लिए इंजेक्शंस का इस्तेमाल करते हैं। एंड ये भी कहा गया कि हो सकता है कि कई बार ऐसे केमिकल्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि जो कि doping टेस्ट के अंदर ना आए, मतलब आपने कोई केमिकल का इस्तेमाल किया जस्ट टू अवॉइड कि वो डोप में या फिर ऐसे सब्सटेंस जो कि बैंड है उस कैटेगरी में ना आए, बट फिर भी उससे ही रिलेटेड एक सब्सटेंस को लेके लोग अपने fitness या परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पे देखो, ये समझना ज़रूरी है कि जो स्टेरॉइड्स का बहुत इस्तेमाल होता है, ये एक प्रकार का हार्मोन है, और ऐसी कई सारी दवाइयाँ हैं जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल क्रिकेटर्स के द्वारा की जाती हैं। एक आ, इंडिया के ही पहले कोच है, उनका ए, एक इंटरव्यू है, नाम I am not taking, but यहाँ पे उनका ये इंटरव्यू कोटेड है, जिसमें उन्होंने कहा कि हाँ ये बात सच है कि बहुत सारे जैसे बैट्समैन हैं, इवन जो फास्ट बॉलर्स हैं, वो रेगुलर बेसिस पे ऐसी दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, और वो जो दवा है इवन या फिर ये जो भी स्टिमुलेंट्स हैं, जैसे ये शब्द इस्तेमाल है, एम्फीटामाइंस हैं, स्टिमुलेंट्स हैं, और भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको लिया जाता है। जैसे मान लो ड्रिंक ब्रेक्स होता है तो जो ड्रिंक्स ब्रेक होता है उसमें भी वो जो पानी पीते हैं उसमें उस, उन केमिकल का इस्तेमाल आपका किया जाता है। तो जो भी ये केमिकल्स हैं, इन केमिकल्स का बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट भी होता है या नहीं होता है, तो उसमें किस केमिकल का इस्तेमाल करना चाहिए, तो फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं, कई प्रकार के डॉक्टर की टीम सपोर्टिंग स्टाफ के रूप में प्लेयर्स को मिली होती है, तो वो गाइड करते हैं कि किन चीज़ों को लेना चाहिए जिससे कि उनकी एनर्जी बूस्टअप आपका हो सके। तो यहाँ पे खास तौर से जो फिजियो है, जैसे जो आपके जिनका इंटरव्यू हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं, तो उन्होंने एंड्रू लिपस जो कि फिजियो हैं उनके बारे में बताया कि कुछ ऐसे पाउडर का फॉर्मूलेशन होता है जो कि बहुत एक्सपेंसिव होता है, ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी बनता है, तो ऑस्ट्रेलिया से इसे प्रोक्योर किया जाता है। और जैसे कई प्रकार के इंजेक्शन स्टेरॉइड्स हैं, कॉर्टिसोन करके जो इंजेक्शन्स हैं वो रेगुलरली प्लेयर्स के द्वारा लिया जाता है। और ये कौन प्रोवाइड करता है, जैसे जो फिजियो हैं, जैसे एंड्रू लिपस फिजियो हैं तो फिजियो थे, तो ये इनके द्वारा प्रोक्योर ऑस्ट्रेलिया से किया जाता है और प्लेयर्स को दिया जाता है। तो यहाँ पे देखो जो स्पोर्ट्स है, स्पोर्ट्स में बहुत तरीके के जो केमिकल्स का यूज़ होता है अपने परफॉर्मेंस को इन्हेंस करने के लिए, इन्हें इनके लिए एक शब्द भी इस्तेमाल होता है, स्टिमुलेंट्स। और ये जो स्टिमुलेंट्स है, जैसे मान लो जब स्टिमुलेंट्स को लिया जाता है शरीर के अंदर, तो जो भी ये स्टिमुलेंट्स होते हैं, ये स्टिमुलेंट्स आपका जो ब्रेन है, ब्रेन का जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, उससे उसमें जब ये केमिकल लिया जाता है तो उसमें कई प्रकार के बदलाव होते हैं और आपका स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है। जैसे मान लो आप कोई किसी काम को कर रहे हो, जैसे आप नॉर्मल सेंस में देखो कई कई प्रकार के काम कर रहे हो, आप कुछ रीड कर रहे हो और सडनली फिर आपको ऐसा लगता है कि मुझे थोड़ी नींद आ रही है, तो आप क्या करते हो, या तो आप कॉफ़ी लेते हो, कॉफ़ी में कैफ़ीन होता है तो वो आपके ब्रेन को एक्टिवेट सा कर देता है। इसी तरीके से जो बड़े प्लेयर्स हैं उनको अपने कंसंट्रेशन को मेंटेन करके रखना होता है, है तो उस लिए इस पर्पस के लिए वो कई प्रकार के स्टिमुलेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। और इनका पर्पस क्या होगा कि अलर्टनेस बढ़ाना, कंसंट्रेशन बढ़ाना, स्ट्रेंथ को इंक्रीज करना। और इसमें कई प्रकार के स्टिमुलेंट्स होते हैं, जैसे कैफीन होगा, कोकीन होगा, एम्फेटामाइंस होगा, मेथम मेथाफिटा फिटामाइंस होगा, एफिड्राइन होगा, स्यूडो स्यूडो एफिड्राइन होगा, एमडीएमए होगा जिसे एक्स्टेसी भी बोलते हैं, एंड फिनाइ फिनाइलेफ्रिन होगा। तो ये कुछ ऐसे स्टिमुलेंट्स हैं या केमिकल्स हैं। कई सारे लेवल पे कुछ बैंड भी होते हैं, कुछ अलाउड भी होते हैं, किसी का रेशियो फिक्स्ड है कि देखो इससे ज़्यादा आपको नहीं लगता। तो ये सारी गाइडलाइन वाडा के अंदर होती है, जैसे हमारे देश के अंदर भी एजेंसी जिसे नाडा बोलते हैं, तो 2020 तक BCCI उसके अंदर नहीं था, फिर अब BCCI भी इसके अंदर इंक्लूड होता है। तो इसके तहत क्या है कि BCCI को अपने प्लेयर्स, जैसे कोई भी जो प्लेयर है उसका सैंपल लिया जा सकता है नाडा के द्वारा, और फिर उसका पूरा पूरे तरीके से स्टडी करना कि हाँ कहीं ऐसे बैंड सब्सटेंस का तो इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, ऐसा चेक आपका किया जा सकता है। देयर इज़ दिस पॉसिबिलिटी. तो पहली चीज़ तो ये हमें ध्यान में रखना है, मान लो कोई प्लेयर 85% फिट है, 15% फिट नहीं। कई प्रकार के टेस्ट होते हैं जिसके माध्यम से fitness देखी जाती है। तो अब 15% फिट नहीं, तो अपने उस समय जब वो टेस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, मतलब टेस्ट दे रहे हैं या जो भी उनका फिजिकल fitness पर टेस्ट चल रहा है, तो उस समय उनका स्ट्रेंथ बनी रहे, तो उसके लिए कुछ केमिकल का इस्तेमाल कर सकते हैं और जो कि एक स्टिमुलेंट हो सकता है। अब ज़रूरी ये नहीं है कि जो स्टिमुलेंट्स वो इस्तेमाल करेंगे वो ऐसे सब्सटेंस ही हों जो कि बैंड हो। अगर वैसा अगर होता है तो पॉसिबिलिटी बनी रहती है कि नाडा के अंदर वो, वो doping टेस्ट के अंदर आ सकते हैं, तो पूरा करियर ख़राब हो सकता है। लेकिन कुछ ऐसे केमिकल्स हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हो, वो आपको अलाउड है, वो आप इस्तेमाल करो। तो अगर प्लेयर वो 15% को इन्हेंस करने के लिए अपना आ, अपने परफॉर्मेंस को इन्हांस करने, एंड्योरेंस या स्ट्रेंथ को इन्हांस करने के लिए उन एस केमिकल का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि अलाउड है, तो वो इलीगल नहीं होगा, ये ध्यान में रखना। लेकिन प्लेयर को नुकसान इस चीज़ का होगा कि क्योंकि वो फिट नहीं है, फिर भी उस केमिकल का इस्तेमाल करके उसने fitness अपना इंक्रीज़ करने का प्रयास किया, तो जब मैच वो प्ले करेगा तब क्योंकि उसके पास 100% fitness नहीं है तो जो परफॉर्मेंस है दैट विल बी अफेक्टेड। क्योंकि प्लेयर्स का भी उनको ये पता है कि अगर वो क्रिकेट से बहुत समय दूर रहेंगे तो उन्हें बहुत ज़्यादा मॉनेटरी लॉस होगी, जो उनको मैच फीस मिलती है, एंडोर्समेंट मिलता है, जो उनकी अर्निंग होती है, पब्लिक के सामने जो एक इमेज बनी होती है, सब कुछ वो चली जाती है। तो इस इस वजह से कई प्लेयर्स या बहुत सारे प्लेयर्स जो हैं इस प्रकार के केमिकल्स या स्टिमुलेंट्स का इस्तेमाल कंटिन्यूस बेसिस में करते हैं। जैसे मान लो कैफीन की बात करें तो कैफीन टी, चॉकलेट, कॉफ़ी इन सब में प्रेजेंट होता है, तो ये भी है। तो अभी ये बैन नहीं है कि मतलब अभी कोई कॉफ़ी पी रहा है, वो चाहे दस कप पी ले, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे जैसे मन में फटीक आ जाता है, एक आप फटीक एक बहुत टर्म कॉमन सा है, जैसे मान लो एक बहुत ही आलसपन आ जाए और अच्छे से परफॉर्म ना हो पाए, तो जैसे टाइकांडो और जो टाइकांडो एक गेम होता है, कराटे टाइप है, फिर साइकिलिस्ट हैं वो कैफीन का ऐसे इस्तेमाल करते हैं जिससे कि उनका जो परफॉर्मेंस है उसको इन्हेंस, परफॉर्मेंस आपका अपने आप इन्हेंस हो जाए। इसी तरीके से वो एक केमिकल और है जिसे हम कहते हैं एम्फीथामाइंस करके है, ये भी इस्तेमाल होता है। अब इसमें भी क्या होता है कि कुछ ऐसे ऐसी चीज़ें जिससे कि अलर्टनेस बढ़ सके, आपकी जो रिफ्लेक्स है, जैसे कैच आ रहा है तो तुरंत रिफ्लेक्सेस इंक्रीज हो जाएं, तो उसके लिए फिर इस इसका इस्तेमाल करते हैं। तो इससे स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है, मस्कुलर पावर इंक्रीज होता है, एंड्योरेंस इंक्रीज होता है। एंड इवन अगर देखा जाए कि कुछ इसके डेरिवेटिव्स हैं जो कि अगर ज़्यादा क्वांटिटी में लिए जाएं तो वो पूरे तरीके से बैंड भी हैं, उनको अलाउ नहीं किया जाता है, जैसे एक्सटेसी, एम डी एम ए, कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिनको अलाउ नहीं किया जाता है। एंड इवन जो ये एम्फेटामाइंस है वो बैन भी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा भी बैंड है, तो इसको भी अगर लिया जाए तो वो बैंड है, वो अलाउड नहीं, तो वो doping टेस्ट में आ सकता है, देयर इज दिस पॉसिबिलिटी. इसी तरीके से कोकीन, अब कोकीन देखो, कोकीन तो एक प्रॉपर ड्रग है, जैसे कोकीन्स का अगर कोई इस्तेमाल करता है, अब वो आपको ज़रूर से ज़रूर आपका ओवरऑल स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकता है, लेकिन एक तो ये अलाउड नहीं है, दूसरा ये एडिक्शन की तरफ भी लेकर प्लेयर्स को जा सकता है। सो, जैसे अगर कोई लेता है तो उसका रनिंग जो टाइम है वो इंक्रीज होता है, उसका जो परफॉर्मेंस है, है इट रिड्यूसेस, लाइक ये कहा जाता है कि जो रनिंग टाइम्स है उस पर ऐसा कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। जो कोकीन की बात करें, कुछ स्टडी, कुछ स्टडी कहती है कि हाँ पड़ता है तो इस वजह से लिया जाता है, कुछ कहते हैं एंडोरेंस बढ़ाता है इस वजह से लिया जाता है, बट ऐसा कुछ स्टडी ये भी कहती है कि नहीं इससे इतना अफेक्ट नहीं होता है कि ना ही कोई रनिंग टाइम्स पर अफेक्ट होता है, ना ही परफॉर्मेंस की बात करें उस पर कोई अफेक्ट होता है, तो इस वजह से इसको नहीं लेना चाहिए और ये अलाउड भी नहीं है क्योंकि एडिक्शन की तरफ लेकर जाएगा। इसी तरीके से एक एफेड्रा करके है, ये हर्बल सप्लीमेंट है जो कि लिया जाता है फैट मेटाबॉलिज्म के रूप में, तो फैट को बर्न करने के लिए और ओवरऑल स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस के लिए इसका इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये एक नॉर एड्रेनालिन का प्रोडक्शन है उसको इन्हेंस आपका करता है, इसलिए इसको लिया जाता है। फिर स्यूडो एफेड्रिन करके बात किया जाए तो वो भी इस्तेमाल एक को, जो कोल्ड मेडिसिन उसको काउंटर करने के लिए इस्तेमाल है, बट इसमें कुछ बदलाव करके स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने को, पावर को इंक्रीज करने को के पर्पज़ के लिए भी इस स्यूडो एफेड्रिन का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अब देखो ये कई कई सारे, जैसे मैंने आपको कहा कि ये सब कुछ गाइडलाइंस के अंदर आते हैं, वाडा की गाइडलाइंस है, उसमें पूरा लिस्ट हज़ारों केमिकल्स के नाम है जिनको आप नहीं ले सकते हो। तो स्टिमुलेंट्स कुछ अलाउड हैं, कुछ अलाउड नहीं हैं। तो कौन से प्लेयर अपने परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ करने के लिए, अपने एंड्योरेंस को इंक्रीज़ करने के लिए किस केमिकल को ले रहा है, वो टेस्टिंग आपकी कंडक्ट की जाती है, उसी से पता चलता है। तो एक स्पेसिफिक फील्ड है जिसे बोला जाता है स्पोर्ट्स फार्माकोलॉजी। तो स्पोर्ट्स फार्माकोलॉजी का मतलब क्या होता है? फार्माकोलॉजी मतलब फार्मा शब्द होता है मेडिसिन। तो स्पोर्ट्स फार्माकोलॉजी बेसिकली स्टडी करती है कि किस प्रकार की मेडिसिन स्पोर्ट्स में परफॉर्मेंस को इन्हेंस करने को लिया जा सकता है। तो एक लीगल लेवल में आ, उसको अलाउ किया जा सकता है, लेकिन ऐसी बहुत सी दवा हैं जिनका आप इलीगल वे में इस्तेमाल कर सकते हो, तो उसको उसको उसके बारे में सारी जो डिटेल है वो स्पोर्ट्स फार्माकोलॉजी के माध्यम से आपकी किया जाता है। तो इसमें बहुत सारे जो प्रोफेशनल्स हैं वो प्रोफेशनल्स वर्क भी करते हैं, वो भी ये भी ध्यान रखते हैं कि अच्छा कोई ऐसी दवा ना वो प्लेयर्स को दे दें जिससे कि doping प्लेयर को फेस करना पड़ जाए, जिससे उसको काफ़ी नुकसान होगा। इवन जो BCCI है, जैसा अभी हमने डिस्कस भी किया, कई सालों तक वो रेजिस्ट करती रही कि हम नाडा का हिस्सा नहीं बनेंगे, क्योंकि नाडा का अगर आप हिस्सा बने, नेशनल एंटी doping एजेंसी है भारत की, ऐसे ही वो एफिलिएटेड है वाडा जो वर्ल्ड एंटी doping एजेंसी है। तो पहले तो देखो क्या होता था, BCCI जो dope testing management, international dope testing management की सर्विस लेती थी जो कि स्वीडन के अंदर है, उसमें क्रिकेटर्स के सैंपल लिए जाते थे और फिर आपका नेशनल डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी में आपका सबमिट किए जाते थे। लेकिन अब क्योंकि नाडा का BCCI हिस्सा बन गई तो वाडा की गाइडलाइंस उसको फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब जो भी चीज़ें हैं लेते हैं नहीं लेते हैं, वो एक तरीके से प्लेयर टू प्लेयर वेरी कर सकता है और ऑलरेडी एक मैकेनिज्म आपका होता है जिसके माध्यम से ये जाना जा सकता है कि क्या कोई बैंड केमिकल का इस्तेमाल तो नहीं कर रहा है कोई प्लेयर। ये चीज़ बहुत आसानी से आज के समय में टेस्टिंग के माध्यम से की जा सकती है। अगर आप IAS एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy में आप मुझसे जुड़ सकते हैं। Advance course on science tech course for prelim 2023, ये 18 फरवरी से चल, आपका स्टार्ट हो रहा है। तो देखो क्या करना, Unacademy.
डॉट कॉम में जाओ, ठीक है, ये टाइप करो Unacademy डॉट कॉम, फिर उसके बाद आप सेलेक्ट करो UPSC CSE और फिर उसके बाद ये कोड डालो SPLIV। तो अभी ग्रेट ऑफर चल रहा है, लगभग 40% तक का ऑफ आपको मिल रहा है। अब देखो Unacademy से जब आप जुड़ते हो तो उसमें क्या होता है कि आप जैसे मेरा कोर्स कर लोगे, अगर आप प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और जैसे आपको लगता है कि अच्छा कहाँ कहाँ से प्रश्न आए हैं, जो कोर्स मैंने पिछली बार कराया था तो 15 में से 14 प्रश्न थे, स्क्रीनशॉट मैंने इंक्लूड किया है, हिंदू का सेशन देख लो, इसी चैनल के अंदर है, स्क्रीनशॉट पूरा डला हुआ है, तो आप खुद से देख लो, you can take the decision. Science talk tech के प्रश्न बढ़िया तरीके से आ भी रहे हैं, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस और इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस भी प्रीलिम्स में इंक्लूडेड है, मतलब ये दोनों सर्विस से भी प्रीलिम्स जो ias के साथ साथ में ही हो रहा है, तो साइंस के क्वेश्चंस का प्रपोर्शन धीरे धीरे आपका इंक्रीज कर रहा है। तो ये चीज़ आपके मन के अंदर होना चाहिए कि साइंस का क्योंकि प्रश्न अच्छे खासे आ रहे हैं तो आपका आपके माइंड में एकदम क्लैरिटी होना चाहिए कि इन टॉपिक्स को कैसे करना है, स्टैटिक जो आप कर रहे हो, PIQs कैसे कर रहे हो, सब कुछ मैं आपके लिए यहाँ पे कवर कराऊंगा। 1.5 से 2 साल के जो टॉपिक रिसर्च में रहे हैं सारे टॉपिक्स आई विल कवर. तो बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है, अगर आप 23 की तैयारी कर रहे हो, 24 की तैयारी कर रहे हो तो आपको इस कोर्स का हिस्सा बनना चाहिए। Aarambh बैच का हिस्सा आप लोग जरूर से बने। अब ये जो अमाउंट आप देख रहे हो इसमें आपको, आपको नोट्स मिलेंगे, आपको जो है सारे एजुकेटर के सारे कोर्सेज आप एक्सेस कर सकते हो, लाइव क्लासेस होती हैं, क्लासेस मिस होगा तो रिकॉर्डेड क्लासेस होती हैं। तो आप जैसे 1 साल, 1.5 साल, 2 साल का Subscription लोगे तो सब चीज़ें आपकी इंक्लूडेड रहती हैं, तो आप जरूर से हिस्सा बने। अब बनना कैसे, Unacademy डॉट कॉम में जो UPSC CSE select करो, कोड डाल दो दैट इज SPLIV और आप जुड़ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। U IAS चैनल को जरूर से Subscribe करें, सेशन को जरूर से लाइक करें। Thank you everyone, thank you.